भगवान राम के धनुष का नाम कोदंड था। ये एक ऐसा धनुष था जिसका छोड़ा गया बाण लक्ष्य को भेद कर ही वापस आता था। एक बार की बात है, देवराज इंद्र के पुत्र जयंत ने श्री राम की शक्ति को चुनौती देने के लिए कौवे का रूप धरा और सीता जी के पैर में चोंच मार कर लहू बहा कर भागने लगा। जब लहू बहने लगा तो रघुनाथ जी ने धनुष पर तीर चढ़ाया। अब तो जयंत जान बचाने के लिए भागने लगा। अपने पिता इंद्र के पास गया, लेकिन उन्होंने भी उसे निराश किया। भयभीत होकर वो भागता फिरा, लेकिन किसी ने उसे शरण नहीं दी। राम जी के द्रोही को कौन हाथ लगाए? जब नारद जी ने भयभीत जयंत को देखा तो उन्होंने कहा, तुम्हें प्रभु श्री राम ही बचा सकते हैं, उनकी शरण में जाओ। तब जयंत ने पुकार कर कहा, हे शरणागत के हितकारी, मेरी रक्षा कीजिए प्रभु श्री राम। सीता चरण चोच हति भागा, मूण मंद मति कारण कागा।